नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दर्शक बंधुओं, श्रोतागण, आज की इस राजनीतिक चर्चा में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। जैसा कि आप जानते हैं कि देश में खासकर खाद्यान्न का पिटारा या खाद्यान्न का कटोरा कहे जाने वाले पंजाब और हरियाणा में किसानों की जो आंदोलन है किसानों का, या कहें किसानों की सियासत है, वो पूरे जोर पर है। और इसको लेकर सियासत के अलग-अलग गलियारों में काफ़ी उथल-पुथल दिखाई दे रही है। इस पर चर्चा करने के लिए आज हम पेश कर रहे हैं अपना एक विश्लेषण, और उसके बाद हम चाहेंगे कि आप अपनी राय इस विश्लेषण पर ज़रूर दें। मैं नरेश कौशल, दैनिक Arth Parkash मीडिया ग्रुप की ओर से एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और हम चर्चा का आरंभ करते हैं। जैसा कि मैंने कहा, कृषि से संबंधित जो विधेयक थे तीन, जिनको लेकर बड़े लंबे अरसे से अखबारों में, चैनलों में ये चर्चा चलती रही है कि वो किसान विरोधी हैं, ये विपक्ष का एक आरोप रहा है। संसद में वो विधेयक पारित हो गए कल, और मज़ेदार बात ये थी कि जब वो विधेयक पेश हुए या कैबिनेट ने जब उनको पेश होने से पहले मंजूरी दी, उस वक्त तक अकाली दल के जो सांसद हैं और उनकी एक मंत्री हरसिमरत कौर, वो वहाँ पे बिल्कुल चुप्पी साधे रहे। और इतना ही नहीं, पंजाब में भी जब विधानसभा में इन विधेयकों के खिलाफ प्रस्ताव पारित करने की बात हुई, तब भी अकाली दल जो है चुप्पी साधे रहा। लेकिन कल क्या हुआ, जो है विधेयक पास होने की तैयारी हुई, पेश होने की तैयारी हुई, तो केंद्र में अकाली दल की एकमात्र जो मंत्री हैं हरसिमरत कौर बादल, उन्होंने इस रोष में कि यह किसान विरोधी विधेयक है, अपना इस्तीफा दे दिया। तो मैंने जैसा बताया कि इन विधेयकों को लेकर राजनीतिक गलियारों में किसानों के जो प्लेटफॉर्म है उन पे काफ़ी जो है ये चर्चा ज़्यादा गर्म होती जा रही है। और पंजाब और हरियाणा के जैसे मैंने जिक्र किया है, विशेष बात यह है कि यहाँ की जो सियासत है वो किसानों की शक्ति पर ही ज़्यादातर निर्भर है। केंद्र में गठबंधन सरकार में हिस्सेदार अकाली दल की जो प्रमुख नेता हैं हरसिमरत कौर बादल, उन्होंने जब मंत्री पद से इस्तीफा दिया तो राजनीतिक गलियारों में उसका चर्चा होना और उसका क्या प्रतिफल होगा या क्या प्रतिक्रियाएं होंगी, उस पर भी जो है विभिन्न संगठनों में चर्चा तेज होगी। और इतना ही नहीं, ऐसी भी चर्चा है कि बहुत से राजनीतिक दलों को या सियासतदानों को जिनका आधार किसानों पर है, उनको अपने सियासी सिलेबस पर पुनर्विचार करना होगा और उनकी पुनर्समीक्षा करने पर बाध्य होना पड़ सकता है। इसकी हम अब आगे विस्तार से चर्चा करने से पहले आपको बताना चाहेंगे कि केंद्र द्वारा इन विधेयकों को पास होने से या जब ये पेश होने थे या जब अध्यादेश जारी हुए थे, इनको लेकर जो विरोध का सामना सत्ताधारी पार्टी को करना पड़ रहा था, अब अल्टीमेटली उसकी कमान जो है मुकाबला करने की, वो प्रधानमंत्री को खुद आगे आगे संभालनी पड़ी। प्रधानमंत्री ने अपने एक वक्तव्य में कहा कि जो लोग आज इन विधेयकों का विरोध कर रहे हैं, वो जब खुद सत्ता में थे तब ऐसे प्रस्तावों का वो खुद समर्थन करते रहे हैं, लेकिन आज किसानों को भड़काने पे लगे हुए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ तक कहा कि उनकी सरकार ने बेड़ियों में जकड़े हुए किसान को दरअसल बंधन के मुक्त किया है। अब किसान अपनी फसल को मन चाही जगह पर अपनी पसंदीदा एजेंसी को बेच सकता है। उन्होंने भले ही ये आश्वासन किसानों को दिया कि खाद्यान्न पर एमएसपी यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की जो नीति है वो जारी रहेगी, लेकिन यहाँ पे उल्लेखनीय बात यह है कि जो विधेयक संसद में लोकसभा में पेश किए गए, जो अब राज्यसभा में पेश होने हैं, उनमें ऐसा एमएसपी को बनाए रखने का कोई जिक्र दिखाई नहीं पड़ा। हरसिमरत कौर के मंत्री पद से इस्तीफे के परिप्रेक्ष्य में अब सियासी हलकों में यह प्रश्न बड़ा गर्मा गर्म उठ रहा है कि क्या हरियाणा में चौधरी देवीलाल कुटुंब, देवीलाल खानदान कहें या कुटुंब, उसके सत्तासीन नेता भी क्या हरसिमरत कौर का अनुसरण करते हुए दिखाई देंगे और क्या वे सत्ता का मोह त्यागेंगे?
इस यक्ष प्रश्न के पीछे ये तर्क दिया जा रहा है कि चौधरी देवीलाल और प्रकाश सिंह बादल दोनों परस्पर पगड़ी बदल भाई माने गए हैं और वो रिश्ता हरियाणा और पंजाब के सभी लोग, सभी दर्शक, श्रोतागण अच्छी तरह से जानते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि क्या जो चौधरी देवीलाल परिवार के लोग या नेता सत्ता में हैं, भले ही वो अलग-अलग गुटों में हो, क्या वो भी प्रकाश सिंह बादल जो उनके घर के एक तरह से मुखिया है, उनके विचारों को, उसके दिशा निर्देशों को मानेंगे और वो भी अपने पदों को या सत्ता को त्यागेंगे? तो ऐसे में दोनों परिवारों के लिए ये एक ऊहापोह वाला जो स्थिति है वो बनी हुई है। इस प्रश्न को लेकर जो कौतूहलपूर्ण बात एक और है कि चौटाला परिवार जो है अब एक तरह से संयुक्त ना होकर वो अलग-अलग सियासी तौर पर अलग-अलग गुटों में या कहें घटकों में बटा हुआ है। जैसे कि चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जो इंडियन नेशनल लोकदल के सर्वे सर्वा हैं, उन्होंने अपनी पार्टी की कमान के लिए भावी नेता के रूप में अपने अनुज जो सुपुत्र हैं, छोटे बेटे हैं, अभय सिंह चौटाला के हाथ में थमाई है। जैसा कि आप सब जानते होंगे कि इंडियन नेशनल लोकदल का हरियाणा विधानसभा में एकमात्र विधायक अभय सिंह चौटाला ही हैं। दूसरी ओर ओम प्रकाश चौटाला के दूसरे सुपुत्र जो डॉक्टर अजय सिंह चौटाला हैं, उनके वो जैसा कि आप जानते हैं jjp जननायक जनता पार्टी के कर्ता धर्ता या कहें सर्वे सर्वा हैं, और उनके पुत्र dushyantchautala हरियाणा सरकार में, खट्टर सरकार में उप मुख्यमंत्री भी हैं। जैसा कि आप सभी जानते भी होंगे कि जजपा jjp के 10 विधायक विजयी हुए थे, जो इस पार्टी जो खट्टर सरकार है उसको समर्थन दे रहे हैं और उन्हीं की वजह से ये सरकार का गठन हुआ था, क्योंकि अपने जो भाजपा के विधायकों की संख्या थी वो 46 के आंकड़े पर नहीं पहुंच पाई थी।
इतना ही नहीं, खट्टर सरकार ने निर्दलीय विधायकों का भी समर्थन हासिल किया था। और इस तरह हम जैसे बता रहे हैं देवीलाल परिवार की बात, उसमें दो गुटों की हमने बात बताई, दो घटक कहिए या दो पक्ष कहिए, जैसे कि हमने बताया कि ओम प्रकाश चौटाला और abhaychautala एक तरफ और दूसरी तरफ dushyantchautala और उनकी माता श्री भी विधायक हैं nainachautala, और उनके पिताश्री दुष्यंत जी के डॉक्टर अजय सिंह चौटाला, ये दूसरे हो गया। तीसरे जो ओम प्रकाश चौटाला के एक और भाई हैं, यानी कि चौधरी देवीलाल जी के एक पुत्र चौधरी रणजीत सिंह चौटाला, भले ही किसी ज़माने में चौधरी देवीलाल के मंत्रिमंडल में मंत्री रहे, लेकिन बाद में वो राजनीति की उठापटक में अपने भाई ओम प्रकाश से मात खा गए थे और उसके बाद उन्होंने पार्टी छोड़कर congress ज्वाइन की थी। congress में लंबे अरसे तक संघर्ष किया, लेकिन सत्ता का स्वाद वो चख नहीं पाए। अंततः पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में उन्होंने निर्दलीय रूप में चुनाव लड़ा और विजयी हुए। तो जैसा मैंने पहले बताया, जो निर्दलीय विधायक खट्टर सरकार को समर्थन दे रहे थे, उनका एक तरह से नेतृत्व जो है वो चौधरी रणजीत सिंह ही कर रहे थे और आज वो एक उच्च स्तरीय पद यानी कि मंत्री के पद पर खट्टर सरकार में विराजमान है। तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि यक्ष प्रश्न फिर वही पैदा होता है कि टुकड़ों में या घटकों में बटा हुआ देवीलाल का ये परिवार अपने दोनों परिवारों के मुखिया प्रकाश सिंह बादल की लाइन पर, उनके पदचिन्हों पर, जैसे कि उनकी पुत्र वधु है हरसिमरत कौर ने इस्तीफा दिया है, क्या वो भी उस लाइन पर चलेंगे? यह प्रश्न अभी यक्ष प्रश्न कहा जा सकता है। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो चौटाला कुटुंब कह दीजिए, उनके पितामह चौधरी देवीलाल ने बड़ा कड़ा संघर्ष किसानों को लेकर किया, किसानों के हितों को लेकर किया, या दूसरे शब्दों में कहें कि चौटाला परिवार की दरअसल जो आधारशिला है सियासत की, जो नींव है, वो किसानों के संघर्ष पर ही आधारित है। अब ऐसे हालात में जब एक ऐसे विधेयक पेश, पेश हुए हैं जो कानूनी रूप भी ले चुके हैं, लोकसभा में भी पास हो चुके हैं, ऐसे हालात में किसानों के आंदोलन को देखते हुए क्या जो उनके चौटाला परिवार के लोग सत्तासीन हैं वो इस्तीफा देंगे? ये प्रश्न मुंह बाएं खड़ा है।
ये बात दीगर है कि उप मुख्यमंत्री dushyantchautala ने कल बड़े साफ शब्दों में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये जो लाठीचार्ज पिपली में किसानों पर हुआ वो अत्यंत निंदनीय है, अशोभनीय है और उसकी जांच तक की उन्होंने मांग की। सिर्फ उन्होंने ही नहीं, उनके जो अनुज भ्राता है दिग्विजय सिंह चौटाला, जो इनसो का प्रतिनिधित्व करते हैं, उन्होंने अलग से पत्रकारों के समक्ष इस लाठीचार्ज की और भर्त्सना की और किसानों का समर्थन तो किया, लेकिन इसके साथ ही dushyantchautala ने ये बात जरूर स्पष्ट की कि जो विधेयक पेश किए गए लोकसभा में वो बिल्कुल किसानों के पक्ष में जाएंगे और इसके जो पक्ष में उन्होंने कई तर्क भी दिए कि आने वाले भविष्य में किसानों को इनका फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि पंजाब और हरियाणा खाद्यान्न का एक कटोरा है और किसान यहाँ की सियासत के आधार हैं। आप अनुमान लगा सकते हैं कि इस किसानी जो शक्ति है इसका असर ना केवल हरसिमरत कौर या अकाली दल पे हुआ है, पंजाब में भी इसकी सुगबुगाहट, हलचल तेज हो गई है। ताज़ा उदाहरण आपको हम देते हैं फतेहगढ़, जो पंजाब विधानसभा का निर्वाचन क्षेत्र है, वहाँ से कुलजीत सिंह नागरा, उन्होंने इन विधेयकों के कल साय पास होने के तुरंत बाद ही अपने विधायक पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने जो स्पीकर को पत्र लिखा है वो बहुत ही गंभीर शब्द उसमें उन्होंने लिखे हैं। उन्होंने कहा है कि ये जो विधेयक पास हुए हैं ये पंजाब राज्य और किसान की तबाही की इबारत लिखी जा चुकी है और ये एक गहरी साजिश के तहत ऐसा हुआ है। उन्होंने कहा कि इन विधेयकों से पंजाब पर घातक हमला माना जा सकता है। गहरी साजिश के उनका अभिप्राय या उनका निशाना अकाली दल है, जो पंजाब विधानसभा में जब कैप्टन सरकार ने विधेयकों के खिलाफ प्रस्ताव लाए, वहाँ उनकी चुप्पी जो साधी उसको भी वो साजिश करार देते हैं। और केंद्र में भी जब तक पानी पुलों से नीचे नहीं बह गया तब तक हरसिमरत कौर सत्ता में बैठी रही। इसके साथ ही आपको ताज़ा ये भी घटनाक्रम बता दें कि हरियाणा विधानसभा में विपक्ष के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री congress के भूपिंदर सिंह हुड्डा आज अपने विधायकों के साथ, दल बल के साथ राज्यपाल को मिले और उन्होंने अपनी एक मांग जो पहले भी उठाते रहे हैं, विधेयकों का उन्होंने तो विरोध किया ही किया है, लेकिन अब उन्होंने कहा कि चलो अगर ये विधेयक हो भी गए हैं पास, एमएसपी को सुनिश्चित बनाए रखने के लिए, यानी कि समर्थन मूल्य जारी रखने के लिए, तो क्या ये इसके लिए अलग से प्रस्ताव नहीं पारित हो सकता? उन्होंने मांग की है कि एक और विधेयक लाया जाए जिसमें एमएसपी का जिक्र करके किसानों के लिए इसको सुनिश्चित किया जाए कि उनको एमएसपी यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य खाद्यान्न पर मिलेगा। तो अंत में जैसा हमने शुरुआत में कहा, पंजाब में इस्तीफा हुआ है और हरियाणा में अब ये चर्चा है, सुगबुगाहट है कि प्रकाश सिंह बादल की जो कुटुंब की दूसरे परिवार है हरियाणा में है, उसके लोग क्या इस्तीफा देंगे या नहीं। और इसी के साथ कुलजीत सिंह नागरा ने जो इतना बोल्ड स्टेप उठाया है पंजाब के अंदर, वो भी एक तरह से नज़ीर बनेगा हरियाणा पंजाब के congress जनों के लिए भी और हरियाणा में भी। तो क्या कुलजीत सिंह नागरा का अनुसरण पंजाब में और कांग्रेसी विधायक करेंगे? ये भी एक बड़ा यश प्रश्न है। तो दोस्तों, हम आपकी आज की चर्चा को यहीं समापन करते हैं और आपसे एक बार फिर अनुरोध कि आपको हमारे वीडियो के विचार, हमारी समीक्षा कैसी लगी है, आप कमेंट बॉक्स पे जाएं और अपनी राय हमें अवश्य दें। और इसके साथ ही एक आग्रह और कि हमारा चैनल जो है उसको Subscribe करना मत भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए Subscribe करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।